परिचय। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि हम किस ग्रह पर रहते हैं? सही है, हम सभी एक छोटे से नीले ग्रह पृथ्वी पर रहते हैं। हमने आसपास सजीव चीजें जैसे पेड़ पौधे, जीव जंतु और साथ ही निर्जीव चीजें जैसे कार, इमारतें, तालाब, झील और पहाड़ देखे हैं। ये सभी चीजें हमारे पृथ्वी ग्रह पर पाई जाती हैं। इस भाग में आप पृथ्वी और यह जिन चीजों से बनी है उसके बारे में सीखेंगे। आओ सीखें। पृथ्वी के विभिन्न भागों का वर्णन करना, जलप्रपातों को परिभाषित करना, पहाड़, पर्वत, जमीन, घाटी और मैदान को पहचानना, पृथ्वी को बचाने के विभिन्न तरीकों को बताना। हमारी पृथ्वी। दोस्तों, हम पृथ्वी नामक ग्रह पर रहते हैं जो आकार में संतरे की तरह गोल है। इसके ऊपर आकाश है और नीचे समुद्र है। हम हवा से सांस लेते हैं और पानी पीते हैं। लेकिन क्या आप सोचते हैं कि हम हवा और पानी के बगैर जी सकते हैं? नहीं, यह संभव नहीं है। हमारी पृथ्वी हमें जीने के लिए हवा और पानी देती है। यह हमें रोड, रहने के लिए घर और इमारतें, खेलने के लिए पार्क बनाने के लिए जमीन भी देती है। हवा, पानी और जमीन पृथ्वी के तीन मुख्य भाग हैं। आइए अब पृथ्वी के इन भागों के बारे में विस्तार से जानते हैं। हवा। सबसे पहले हवा के बारे में बात करते हैं। हवा, जैसा कि हम जानते हैं, हमारे चारों तरफ मौजूद है। इसमें गैस, जल के कण, जिन्हें वाष्प भी कहते हैं, और धूल होती है। जीव और वनस्पति जीवित रहने के लिए हवा को सांस के रूप में लेते हैं। पानी। आइए अब पानी के बारे में जानते हैं। हम सभी प्यास लगने पर पानी पीते हैं। सभी पेड़ पौधों को जीवित रहने के लिए पानी की जरूरत होती है। पेड़ पौधों की ही तरह जंतुओं को भी जीवित रहने के लिए पानी की जरूरत होती है। कुआं, तालाब, जलधारा, नदी, समुद्र और महासागर पानी के सामान्य स्रोत हैं।
जलप्रपात। दोस्तों, क्या आपने सुंदर जलप्रपात देखे हैं? आप हैरान हो रहे हैं कि जलप्रपात क्या होता है। हम्म, दरअसल किसी नदी या धारा का पानी जब किसी पहाड़ी या पर्वत से नीचे गिरता है तो वह जलप्रपात बन जाता है। झील। दोस्तों, इसे देखें, यह झील है। चारों तरफ जमीन से घिरी विशाल जलराशि को झील कहते हैं। भूमि। पृथ्वी का जो भाग पानी से ढका नहीं है उसे जमीन कहते हैं। मैदान, पहाड़ी और पर्वत जमीन के उदाहरण हैं। आइए इनके बारे में जानकारी प्राप्त करें। पहाड़ी और पर्वत। दोस्तों, पृथ्वी के प्राकृतिक रूप से उभरे हुए भाग को पहाड़ी और पर्वत कहते हैं। लेकिन यहां ध्यान से देखें, पहाड़ी पर्वत से छोटी होती है। मैदान और घाटी। एक समान धरातल वाले खुले क्षेत्र या भूभाग को मैदान कहते हैं। आइए समझते हैं कि घाटी क्या होती है। दो पहाड़ियों या पर्वतों के बीच के भूभाग को घाटी कहते हैं। एक घाटी समतल, वी आकार या यू आकार की हो सकती है। पृथ्वी को बचाएं। अब आइए एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पृथ्वी को बचाएं पर चलें। हमारी पृथ्वी हमारे जीवन की सहायता करती है और हमें इसे बचाना चाहिए। पृथ्वी को बचाने के लिए हमें पानी या मैदान को कूड़ा फेंककर प्रदूषित नहीं करना चाहिए। हमें नदी या तालाब में स्नान नहीं करना चाहिए। हमें अधिक से अधिक पेड़ पौधे लगाकर पृथ्वी को हरा भरा रखना चाहिए। हमें जंगली जानवरों को नहीं मारना चाहिए क्योंकि वो पृथ्वी के लिए बहुत जरूरी होते हैं। हमने क्या चर्चा की? हम सभी पृथ्वी ग्रह पर रहते हैं। जीवित रहने के लिए हमें सांस लेने की खातिर स्वच्छ हवा और पीने के लिए स्वच्छ पानी चाहिए। हमारी पृथ्वी हमें जमीन, पानी और हवा देती है। पृथ्वी की मिट्टी से घिरे भाग को जमीन कहते हैं। हवा हमारे चारों तरफ मौजूद है। पर्वत और पहाड़ी पृथ्वी के धरातल से उभरे हुए भाग को कहते हैं। चपटे भूभाग को मैदान कहते हैं। दो पर्वतों या पहाड़ियों के बीच के भूभाग को घाटी कहते हैं। पृथ्वी जीवित रहने में हमारी सहायता करती है, इसलिए हमें इसकी रक्षा करनी चाहिए।